हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
साथियों नमस्कार। जब कभी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के atm कार्ड की एक्सपायरी डेट ख़त्म हो जाती है तब SBI आपको आपके जो रजिस्टर एड्रेस होता है उस पर एक atm कार्ड पहले ही भेज देता है। इसके लिए आपको कोई भी कार्रवाई करने की आवश्यकता नहीं होती है और वह atm इस कुछ इस तरीके के बॉक्स में आपको मिलता है। सबसे बड़ी समस्या आप लोगों को जब आती है जब इस atm को चालू करने के लिए आपको PIN बनाने की ज़रूरत होती है और PIN बनाने में कई लोगों को अभी भी बहुत समस्याएं आती हैं। मैं इस वीडियो में कई तरीके आपको ऐसे बताऊंगा जिससे कि आप घर बैठे ही आप अपना PIN जनरेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको atm पर जाने की आवश्यकता नहीं होगी और atm पर लंबी लंबी लाइनों से आप बच सकते हैं। यदि आप पहली बार हमारे वीडियो पे आए हैं, हमारे चैनल पे आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबाएं जिससे कि इसी तरह के लेटेस्ट और यूनिक कंटेंट आपको सबसे पहले मिल सकें और ऐसी यूनिक इन्फॉर्मेशन से आप अवगत होते रहें। तो बात करते हैं atm के PIN बनाने के। इसमें बहुत सारे तरीके हैं जो कि जिनमें से एक कॉमन तरीका atm पर जाकर भी है। मैं यह सारे तरीके आपको बताऊंगा। इन तरीकों में से जो आपको सही लगता है वह आप अपनाएं। यदि आपका कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपके सवाल की जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। SBI के atm pin बनाने के लिए सबसे कॉमन तरीका जो कि लगभग लोग इसी को अपनाते हैं, atm पर जाएंगे और इस तरीके से जो देखिए आपको दिख रहा है, पहला तरीका यह है कि SBI के atm का इस्तेमाल करके आप जो है अपना atm pin बना सकते हैं। इसको भी हम समझ लेते हैं कि किस तरीके से इसको बनाएंगे। सबसे पहले हम अपने किसी भी atm पर डेबिट कार्ड लगाएंगे। अपना आपका जो नया कार्ड आया है उसी को आपको लगाना है। PIN generation के ऑप्शन को चुनेंगे, उसमें एक साइड आएगा आपके राइट साइड जो है PIN generation, और आपको atm पर जाने से पहले आप अपने जो आपका अकाउंट नंबर है उसको और जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है जो आपके अकाउंट में रजिस्टर है उन दोनों को साथ में ले जाना ज़रूरी है। और इसके बाद आप अपनी 11 अंकों की खाता संख्या दर्ज करेंगे और पुष्टि के लिए उसको दोबारा से डालेंगे। फिर इसके बाद 10 अंकों का रजिस्टर मोबाइल नंबर डालें और कंफर्म पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको एक रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा जो कि 2 दिनों के लिए वैध रहेगा। यह ओटीपी आप 2 दिनों तक इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आप किसी भी स्टेट बैंक में जाकर आप उस PIN को यूज करके आप अपना PIN जो है जनरेट कर सकते हैं। SBI कहता है कि एक बार जो PIN वहां से एसएमएस द्वारा ओटीपी द्वारा आता है उसको आप जल्द से जल्द बदल लें और अपना नया PIN बना लें।
तो और कार्ड का जो है वो बदलने के लिए स्टेट बैंक के तो परिवर्तन मेनू पर ओटीपी का उपयोग करके नया PIN बना बना सकते हैं। तो यह तो हो गया आपका पहला तरीका। अब जानते हैं दूसरा तरीका। दूसरा तरीका है, आपने अगर अपने खाते पर यानी अपने अकाउंट पर इंटरनेट बैंकिंग को चालू करवाया है, यदि इंटरनेट बैंकिंग चालू है तो आपको कहीं जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। इसके लिए आप अपने इंटरनेट बैंकिंग के यूज़र आईडी और पासवर्ड का उपयोग करके आप इस वेबसाइट पर जाएंगे जो SBI की ऑफिशियल वेबसाइट है और इस पर लॉगिन करेंगे। इसके बाद ई सेवाओं पर जाएंगे, atm कार्ड की सेवाओं को चुनेंगे। इसके बाद PIN generation का वहां पर ऑप्शन आएगा, उसको चयन करेंगे और इसके लिए आपको प्रमाणीकरण के लिए कि आप अपना जो है atm pin बदलना चाहते हैं, दो ऑप्शन दिए जाएंगे, वन टाइम पासवर्ड या फिर प्रोफाइल पासवर्ड। आप इन दोनों में से जो भी आप चूज़ करना चाहते हैं उसको चूज़ करके आप वहाँ पर आपको खाता संख्या दिखाई दीजिए। यदि आपके एक सौ दो, एक से ज़्यादा खाता है तो वह, और जिस खाते के लिए आपका है उसको आप चयन करेंगे। इसके बाद डेबिट कार्ड, जितने भी डेबिट कार्ड हैं वहाँ आपकी लिस्ट आ जाएगी। यह भी आपका जो आपका आया है यह भी आपके अकाउंट पर जारी कर दिया गया है, इसकी भी लिस्ट दिखाई देगी। लास्ट के चार या पाँच अंक वहाँ पर दिखाई देते हैं, उसको आप क्लिक करेंगे और इसके बाद PIN बदलने वाले ऑप्शन पर जाएंगे। अब आप अपनी पसंद के दो कोई भी जो है अंक उसमें डाल दें और इसके बाद अगले दो अंक आपको जो आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर आ जाएंगे अपने आप ओटीपी द्वारा। अब जो आपने डाले थे दो अंक वो, और इसके बाद जो ऑप्शन ओटीपी से आए हैं आपके पास मैसेज द्वारा, वह सभी चार अंकों को आप अपना PIN के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं और जाकर आप अब किसी भी atm पर जाकर आप अपना निकासी कर सकते हैं और PIN को चेंज भी कर सकते हैं। यह तो हुआ आपका दूसरा तरीका। अब जानते हैं तीसरा तरीका जो कि बहुत ही आसान है। तीसरा तरीका अपनाने के लिए आपको एसएमएस करना होगा। एसएमएस में लिखना होगा PIN, PIN PIN और एक स्पेस देंगे और इसके बाद आप अपने जो कार्ड नंबर है उसके आखिरी के चार अंक, यानी जो आपके कार्ड मिला है, आपका कार्ड जो आया है उसके आखिरी के चार डिजिट आपको लिखना है। इसके बाद फिर से एक स्पेस देना है और आपका जो अकाउंट नंबर है उसके आखिरी के चार अंक यह आपको लिखना है और इस एसएमएस को सेंड कर देना है five six seven six seven six पर। इसको जैसे ही आप सेंड करेंगे, इसके बाद आपके जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी में आपके चार अंकों का ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को ले जाकर आप कहीं भी अपने atm में उसको इस्तेमाल कर सकते हैं और अपना atm कार्ड का PIN जनरेट कर सकते हैं, नया बदल सकते हैं।
तो यह भी तरीका बहुत ही आसान है। आपका जो है ओटीपी जो आएगा वह भी आपका दो दिन के लिए वैध होगा, बिल्कुल आप दो दिन तक उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, आप atm का जो PIN बनाने के लिए जो एसएमएस आता है और जो atm आता है, PIN का जो ओटीपी आता है उसको आप बदल ज़रूर लें। यह SBI भी कहता है और सुरक्षा की दृष्टि से भी बहुत ज़रूरी है। इसके बाद चौथा तरीका देखते हैं। चौथा तरीका भी बहुत ही आसान है। आप अपने जो आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है जो बैंक में और जिसका ओटीपी वो कार्ड आया है, उससे आप इन नंबरों पर कॉल करेंगे, किसी भी नंबर पर करेंगे, ऑफिशियल नंबर है। इसके बाद आपको अपने कार्ड के नंबर के अंतिम पाँच अंक और खाता संख्या के अंतिम पाँच अंक दर्ज करने होंगे। इसके बाद जिसके नाम कार्ड है उसकी जन्म के वर्ष, यानी जित जिस जन्म तिथि के जो वर्ष है चार अंक, वह आप दर्ज करेंगे। इसके जैसे ही आप दर्ज करेंगे, इसके बाद आपका जो रजिस्टर मोबाइल नंबर होगा उस पर एक ओटीपी आ जाएगा। यह ओटीपी आपका दो दिन के लिए वैलिड रहेगा और अब वो ओटीपी में आपके चार अंक जो दिए जाएंगे वह ही PIN होंगे। उस PIN को जाकर आप किसी भी SBI की ब्रांच पर जाकर, atm पर जाकर आप अपना PIN बदल सकते हैं बहुत बहुत ही आसानी से, आपको कोई भी समस्या नहीं होगी। और इस तरीके, ये सारे तरीके बहुत ही आसान हैं, बहुत ही जल्दी इन सब तरीकों से आप अपना atm pin बदल सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। यदि जानकारी पसंद आई है तो आप लोगों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपका कोई कन्फ्यूज़न है, कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं कोशिश करूंगा आपके सवाल के जवाब देने की। मिलते हैं ऐसे ही किसी वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।